हेलो बच्चों, आज हम समझेंगे कि interrogativesentence को direct speech से indirect speech में हम चेंज करेंगे तो क्या रूल्स उसको फॉलो करेंगे। तो पहले आपको मैं एक बार फिर से समझा दूं कि interrogativesentence किसे कहते हैं। मैंने इनफैक्ट एक वीडियो बनाई थी बहुत समय पहले, उसमें मैंने समझाया था कि interrogative sentences क्या होते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। interrogativesentence वो सेंटेंस है जिसका हम उपयोग करते हैं जब हमें कोई जानकारी लेनी है। Whenever we want to get some information, we want to know something, तो उसके लिए we use interrogativesentence. उसका आपको पता कैसे लगता है जब आप पढ़ते हैं, उसके एंड में क्वेश्चन मार्क होगा, ठीक है ना। जैसे आप किससे पूछो, he said what's your name, तो ये इंटेरोगेशन मार्क है। व्हाट्स योर नेम, जानकारी लेनी है नाम के बारे में, ठीक है। तो interrogative sentences जनरली तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार को हम कहते हैं W H questions. W H questions वो क्वेश्चंस होते हैं जो स्टार्ट होते हैं ऐसे वर्ड से जिनके फर्स्ट दो लेटर हैं डब्ल्यू एच, जैसे what, where, when, why, whose, whom. तो ऐसे जो वर्ड्स हैं, जो डब्ल्यू एच वर्ड्स हैं, उनको डब्ल्यू एच क्वेश्चंस कहते हैं। इसमें हाउ भी आ जाता है। हाउ एक्चुअली एच से शुरू हो रहा है, बट इसको भी डब्ल्यू एच क्वेश्चंस में हम इंक्लूड करते हैं। तो ऐसे वर्ड जो डब्ल्यू एच से शुरू होंगे उन्हें हम कहेंगे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस। दूसरे होते हैं यस नो, मतलब जिसका आप आंसर यस या नो में दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कोई आपसे पूछे डू यू लाइक टी, क्या आपको चाय अच्छी लगती है, तो आप आंसर देंगे यस या नो। इसमें आप यस नो आंसर नहीं दे सकते। जैसे what's your name, where are you going, who is there, why are you late, तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको आंसर देना पड़ेगा। लेकिन यस नो में आप जो है सीधा बता सकते हो। तीसरा होता है चॉइस।
जैसे do you like tea और कॉफ़ी, इसमें आप नहीं बोल सकते नो, आपको ऑप्शन बताना पड़ेगा, भाई मेरे को चाय अच्छी लगती है या कॉफ़ी अच्छी लगती है। तो इस प्रकार जो है हम अलग-अलग प्रकार के सेंटेंसेस बनाते हैं for asking questions. So these are different types of the interrogativesentence. तो अभी जब हम इसको चेंज करेंगे, मान लीजिए यही सेंटेंस लेते हैं हम, इसको हमने इनडायरेक्ट में बनाना है। तो इसका क्या रूल है? पहला रूल तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये जो interrogativesentence है, जब इनडायरेक्ट फॉर्म में इसको लिखेंगे तो ये असर्टिव बन जाएगा। असर्टिव मतलब पॉजिटिव सेंटेंस, मतलब इसके लास्ट पर क्वेश्चन मार्क नहीं होगा इनडायरेक्ट फॉर्म में। This is important thing. Direct speech में इंटेरोगेशन मार्क होगा, इसमें नहीं होगा जब आप indirect speech में लिखोगे। दूसरा क्या होगा, इसमें सेड के जगह हम कुछ वर्ड्स को यूज करते हैं। जैसे एक वर्ड को होता है आस्क, पास्ट टेंस में लिखेंगे आस्क्ड। दूसरा होता है एनक्वायर, उसका पास्ट टेंस हो जाएगा एनक्वायर्ड। क्वेश्चन, क्वेश्चन बन जाएगा। डिमांड, वांटेड टू नो, ठीक है। तो ऐसे जो है आपको बेसिकली जब आप सेंटेंस पढ़ोगे तो सेंटेंस का जो कंटेंट है उससे आपको जनरली एक्सपीरियंस हो जाएगा, समझ आ जाएगा कि हमने सेट की जगह आस्क लगाना है, एनक्वायर्ड लगाना है, क्वेश्चन लगाना है, डिमांड लगाना है, वांटेड टू नो लगाना है। तो ये धीरे-धीरे आपको थोड़ा एक्सपीरियंस से और प्रैक्टिस से आएगा, ठीक है। जैसे इसी सेंटेंस को लिखेंगे ही आस्क्ड, या हम एनक्वायर्ड भी कर सकते हैं, ही एनक्वायर्ड, because enquired का मतलब पूछना, जानकारी प्राप्त करना। उसके बाद में what word आएगा, डब्ल्यू एच वर्ड वैसे ही आ जाएगा। व्हाट है तो what, where है तो वेयर, हुम है तो हुम, वाई है तो वाई। He asked what. अभी ये चूंकि पास्ट टेंस है, मैंने आपको पहले एक वीडियो में समझाया है कि रिपोर्टेड वर्ब जो है वो पास्ट टेंस में हो जाएगा जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है। What was my name, यूर का माई हो गया क्योंकि हम अज्यूम कर रहे हैं कि वो मेरे से बात कर रहा है, ठीक है। He asked enquired what was my name. या अब इसमें वो नहीं लगाना mark of interrogation, that is important. अभी हम थोड़ा सा और चेंज कर दें। ही आस्क्ड, नहीं पहले तो हम करेंगे ना, उसको लिखेंगे हम direct फॉर्म में। He said where is Ram going, question mark. क्या पूछा उसने, राम कहाँ जा रहा है। तो अभी क्या करेंगे, he said, he said को हम क्या करेंगे, he asked. Generally most of the cases में आपका आस्क वर्ड से काम चल जाएगा, ठीक है। कई जगह पे आपको लगाना पड़ेगा डिमांडेड या वांटेड टू नो, वो धीरे धीरे आपको एक्सपीरियंस से आएगा। ही आस्क्ड वेयर वाज, ये प्रेजेंट टेंस है, ये पास्ट टेंस है, was Ram going, full stop, क्योंकि मार्क ऑफ इंटेरोगेशन नहीं लगेगा यहां पे, ये असर्टिव सेंटेंस है। He asked where was Ram going. Teacher said to Ram why are you late. तो एक लड़का राम क्लास में आया, लेट आया, तो टीचर ने पूछा उससे कि तुम लेट क्यों आए हो। तो यहाँ पे चूंकि टीचर है तो हम वर्ड यूज कर सकते हैं, डिमांड भी यूज कर सकते हैं। नहीं, एक्चुअली आस्क बेटर रहेगा यहाँ पे, डिमांड लगाने से थोड़ा आपको कॉम्प्लिकेशन हो जाएगी। डिमांड यूज कर सकते हैं। Teacher demanded to know from Ram why was he late, वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, सिंपल करते हैं। Teacher asked Ram why was he late. यहां पे यू किसको रेफर करेगा, ऑब्जेक्ट को। ऑब्जेक्ट है third person Ram. Teacher asked Ram why was he late, ठीक है। तो जनरली जो क्वेश्चंस डब्ल्यू एच से शुरू हो रहे हैं, मतलब वो वर्ड्स जो डब्ल्यू एच से बिगिन करते हैं, शुरू होते हैं, वो अगर पहला वर्ड है तो आप उसी वर्ड को यहाँ पर रिटेन करोगे सेंटेंस में लेकिन यहाँ पर सेड की जगह आस्क या इंक्वायर्ड, इसमें भी कर सकते हैं, इंक्वायर्ड कर सकते थे। Teacher inquired from Ram why was he late. ठीक है, अभी कुछ सेंटेंसेस होंगे जिसमें हमें इफ या वेदर यूज करना पड़ेगा। कैसे? Ram said to Shyam, is it raining, is it raining. Ram ने श्याम से पूछा क्या वर्षा हो रही है। Ram asked Shyam if it was raining. तो जो क्वेश्चन डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट नहीं हो रहे तो वहाँ पर हमें इफ या वेदर का यूज करना पड़ता है। जैसे इस सेंटेंस में इफ हमने यूज किया। ठीक है, Ram said to teacher may I come in. Class के बाहर खड़ा लड़का टीचर से पूछता है कि क्या मैं अंदर आ जाऊँ। राम आस्क्ड, पूछना, या इसमें क्योंकि टीचर से बात कर रहे हैं हम रिक्वेस्टेड वर्ड भी यूज कर सकते हैं। टीचर से अनुमति मांग रहा है तो हम यहाँ पर आस्क भी यूज कर सकते हैं और रिक्वेस्टेड वर्ड भी यूज कर सकते हैं। यही मैंने कहा ना आपको थोड़ा एक्सपीरियंस से आएगा। Requested teacher if he could come in. तो अभी देखिए यहाँ पे हमें कॉन्टेक्स्ट से पता लगेगा, सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट से, कि कौन किससे बात कर रहा है, कौन किससे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो अगर टीचर से पूछा जा रहा है तो एक किस्म की अनुमति मांगी जा रही है, तो रिक्वेस्ट कर रहा है अनुमति के लिए कि मेरे को परमिशन दी जाए, मैं क्लास में आ जाऊँ। तो हमने वर्ड यूज़ किया रिक्वेस्टेड। आस्क्ड भी लिखते तो ग्रामेटिकली वो भी करेक्ट होता। अगर आप लिखते Ram asked teacher if he could come in, ठीक है, तो यहाँ पे हमने रिक्वेस्ट वर्ड यूज किया, क्यों किया? क्योंकि टीचर से पूछा जा रहा है, और इफ लगाया क्योंकि ये जो है इन्हें कहते हैं ऑक्सिलरी वर्ब्स। तो ऑक्सिलरी वर्ब जो यहाँ पे यूज होगा सेंटेंस में, तो वहाँ पे हम if and whether लगाएंगे। ऑक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब कहते हैं इनको, हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं। हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब वो होता है जो मेन वर्ब के साथ में यूज किया जाता है। इसमें क्या आ जाता है? Can, will, shall, may, is, was, do, does. बहुत सारी लंबी लिस्ट है, अगर आप देखेंगे बुक में या गूगल करके तो आपको एक लंबी लिस्ट दिखाई देगी हेल्पिंग वर्ब्स की। तो जो सेंटेंसेस क्वेश्चंस हैं लेकिन वो शुरू हो रहे हैं किसी हेल्पिंग वर्ब से, तो उन केसेस में हम क्या करेंगे कि direct speech को indirect speech करने के लिए हम यूज करेंगे वर्ड if या वेदर। इस प्रकार जो है आप interrogativesentence को direct speech से indirect speech में चेंज कर सकते हैं। अगर वो वर्ड्स, अगर वो सेंटेंसेस शुरू हो रहे हैं with a W H word, जैसे कि when, where, what, why etcetera, तो आप उस वर्ड को रिटेन करेंगे सेंटेंस में। और अगर वो हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहे हैं जैसे can, shall, will, तो आप जो है उस क्वेश्चन को चेंज कर देंगे into assertive sentence by using the word if और वेदर। ठीक है, बाकी टेंस का तो मैंने आपको पहले ही समझा दिया है कि अगर रिपोर्टेड वर्ब पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टिंग वर्ब भी पास्ट टेंस में होगा। वो वीडियो आप मेरी देख लीजिए ध्यान से, तो आपको समझ आ जाएगा कि पास्ट को कैसे बनाना है। सिंपल पास्ट होगा, पास्ट कंटिन्यूअस होगा, पास्ट परफेक्ट होगा, वो सब चीज़ें आप उस वीडियो से सीख सकते हैं। तो इस वीडियो में हमारा जो मेन फोकस था वो interrogativesentence को लेकर था कि interrogativesentence को हम कैसे चेंज करेंगे।
तो इसमें तीन बातें मैं हैं जो आपको फिर से बता देता हूँ। एक तो असर्टिव सेंटेंस होगा ये direct indirect speech में, अर्थात मार्क ऑफ इंटेरोगेशन नहीं लगेगा। दूसरा है इसमें हम वर्ड आस्क्ड या क्वेश्चनड या इंक्वायर्ड यूज करेंगे। और तीसरा, अगर वो डब्ल्यू एच क्वेश्चन नहीं है तो मतलब किसी हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहा है क्वेश्चन, तो हम जो है हेल्प लेंगे उसकी वर्ड की, इफ या वेदर। इन दो वर्ड्स में एक वर्ड हम उसमें सेंटेंस में यूज करेंगे। और अगर वो डब्ल्यू एच क्वेश्चन है तो उस डब्ल्यू एच वर्ड को हम उसमें रिटेन करेंगे। इस प्रकार जो है आप किसी भी interrogativesentence को आप direct speech से indirect speech में चेंज कर सकते हैं। ओके, तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करो। अगर कोई डाउट है किसी पॉइंट पे तो मेरे कमेंट बॉक्स में लिखो, मैं आपको फिर से समझाऊंगा। और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। Thank you.